श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ गुरु को ही मन बुद्धि का समर्पण करके लक्ष्य प्राप्त करना चाहिए। इसमें दो शब्द हैं, एक श्रोत्रिय, एक ब्रह्मनिष्ठ। मुंडकोपनिषद में वेद में एक मंत्र है, परीक्ष लोकान कर्मचितान ब्राह्मणों निर्वेद माया नास्त्यकृतः कृतेन तद्विज्ञानार्थम स गुरुमेवाभिगच्छेत् समित पाणि श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम। एक दो बारह। यह मंत्र कहता है, अरे मनुष्यों, हम सब जो बहुत बड़े बड़े योगी तपस्वी ज्ञानी हुए हैं, इन लोगों ने सब कर्म धर्म ज्ञान योग किया, लेकिन न तो माया गई न तो भगवान मिले। तो पता चला कि अपने करने से कुछ नहीं मिलेगा। किसी श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ महापुरुष के शरण जाना होगा, और शरण मन बुद्धि का, थ्योरेटिकल नहीं। फिर वो गुरु बताएगा क्या करने से भगवत प्राप्ति होती है, माया निवृत्ति होती है। अपना प्रयत्न सब लोग बंद कर दो। हम लोगों ने बहुत साधना करके देख लिया। श्रोत्रिय तीन प्रकार के होते हैं। श्रोत्रिय माने थ्योरेटिकल मैन, शाब्दिक ज्ञानी, जिन्होंने शास्त्रों वेदों का ज्ञान प्राप्त किया है। शब्द ज्ञान, वे शाब्दिक कहलाते हैं, श्रोत्रिय कहलाते हैं। वो तीन प्रकार के होते हैं। कुछ तो ऐसे होते हैं जो शास्त्र वेद का मर्म जान लेते हैं, समझा नहीं सकते, अपने आप जान लेते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं कि जान भी लेते हैं और लिख भी देते हैं। हर एक को लिखने की अकल नहीं होती। संसारी पुस्तकों में भी आप लोग देखते होंगे कि बहुत से मास्टर जान तो गए हैं, लिख नहीं सकते। ये कला अलग होती है। कोई कोई एक्सपर्ट होता है बुक लिखने में, और कोई ऐसा भी होता है कि जान भी लेता है और बुक में भी लिख देता है, लेकिन समझा नहीं सकता, दूसरे को नहीं समझा सकता। ये कला अलग होती है, क्योंकि इसमें बड़ी मेहनत पड़ती है समझाने में। क्या मेहनत? उसको रीड करना पड़ता है हर एक श्रोता को, ये समझा कि नहीं समझा, अभी नहीं समझा, और तरह से समझावें, अब भी नहीं समझा, अब और तरह से समझाएं। ये नॉलेज होना चाहिए वक्ता को। अपने लेक्चर देता चला गया, कोई समझे न समझे तो ये ये समझाने वाला नहीं कहलाता। तो जो समझा सके ऐसा व्यक्ति हम लोगों को चाहिए। लेकिन समझाने वाला वही सही होगा जिसने सही समझने वाले से समझा है। जिसने पढ़ के समझा है वो नहीं समझा सकता। पढ़कर समझने वाले तो हाफ मैड हो जाएंगे, समझ नहीं सकते। क्यों? इसलिए कि शास्त्र वेद में कई विरोधी बातें लिखी हैं। ये भी लिखा है, ये भी लिखा है, उसका उल्टा भी लिखा है।
ये भी लिखा है कर्म धर्म का पालन करो, और ये भी लिखा है वे घोर मूर्ख हैं जो कर्म धर्म का पालन करते हैं। यह भी लिखा है अपने आप को समझो, और यह भी लिखा है वे घोर मूर्ख हैं जो अपने को समझने का प्रयत्न करते हैं। यह भी लिखा है प्राणायाम करो, योग करो, और यह भी लिखा है घोर मूर्ख नाक दबाते हैं और व्यायाम करते हैं, इससे भगवान नहीं मिलने वाले। सब तरह की बातें लिखी हैं। अब पढ़ने वाला क्या डिसाइड करे किसकी बात सही है? वेदांत कुछ कहता है, न्याय शास्त्र कुछ कहता है, वैशेषिक कुछ कहता है, सांख्य कुछ कहता है, मीमांसा कुछ कहता है। श्रुतिर्विभिन्ना स्मृतयो विभिन्ना नैको मुनिर्जस्य बच प्रमाणम। इसलिए वेद में लिखा है कि देखो, मुझको जानने के लिए श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ महापुरुष के पास जाना, मुझको पढ़ के जानने की चेष्टा न करना। वेदा ब्रह्मात्म विषया त्रिकांड विषया इमे। वेद भगवान के समान है, जैसे भगवान बुद्धि से परे है, ऐसे वेद भी बुद्धि से परे है। वेदस्य चेश्वरात्मत्वात् तत्र मुह्यन्ति सूरयः। बड़े बड़े योगींद्र मुनींद्र भी वेद का अर्थ पढ़कर नहीं समझ सकते। ग्यारह तीन तैतालीस भागवत। परोक्ष बादो वेदोयम बाला नाम अनुशासनम। वेद में शब्द कुछ लिखा है और उसका अर्थ कुछ है, तो कैसे समझेगा कोई? एग्जाम्पल दूं? हाँ सुनो। अनंते स्वर्गे लोके जे ये प्रतिष्ठति, केनोपनिषद।
चार नौ। ये क्या कह रहा है वेद मंत्र? भगवत प्राप्ति के बाद स्वर्ग लोक में जाओगे और सदा के लिए आनंदमय हो जाओगे। स्वर्ग लोक में और सदा के लिए आनंदमय, वो तो नश्वर है स्वर्ग तो, और वहां तो आनंद है ही नहीं। स्वर्ग शब्द लिखा है भगवान के लोक के लिए। अस्माल्लोकादुत्क्रम्य अमुष्मिन स्वर्गे लोके सर्वान कामानाप्त्वा मृता समभवत समभवत। ऐतरेयोपनिषद तीन एक चार। और ये मंत्र आत्मबोधोपनिषद में भी है एक सात। अर्थात जो भगवत प्राप्ति कर लेते हैं वो इस शरीर को छोड़कर स्वर्गलोक जाते हैं। <laughs> स्वर्गलोक। और स्वर्गलोक के लिए तो वेद कहता है इष्टापूर्तम मन्यमाना वरिष्ठम नान्य श्रेयो वेदयन्ते प्रमूढ़ा। जो घोर मूर्ख होते हैं वो स्वर्ग के लिए प्रयत्न करते हैं या स्वर्ग जाते हैं, क्योंकि वहां भी माया, वहां भी काम क्रोध लोभ मोह सब है, जैसे यहां है। जैसे यहां एक भिखारी और एक अरबपति में देखने का अंतर है, है दोनों दुखी। ऐसे ही यहां के खरबपति और स्वर्गलोक की पब्लिक के सुख में अंतर देखने का है, बाकी सब रोग वहां भी है। अरे सुरपतिर ब्राह्मम पदम याचते, स्वर्ग का राजा ब्रह्मा बनना चाहता है। हमारे मृत्युलोक में कोई तपस्या कर रहा है भगवान को पाने के लिए, अप्सरा भेजता है कि भ्रष्ट करो इसको, नहीं तो हमारी गद्दी छीन लेगा। ये ईर्ष्या है स्वर्ग के राजा का, तो पब्लिक का क्या हाल होगा। और बताऊं, आप सुन के दंग रह जाएंगे। अच्छा बताई देते हैं, स्वर्ग के शरीर में खुशबू आती है, शरीर में।
वहां की अप्सराओं में इतना बड़ा सुख है कि बड़े बड़े विश्वामित्र वगैरह जो दुनिया बना दे, नई नया स्वर्ग बना दिया था त्रिशंकु के लिए विश्वामित्र ने, वे भी मोहित हो गए। वो स्वर्ग का राजा इंद्र हमारे मृत्यु लोक की एक विवाहिता स्त्री में आसक्त हो गया। आप लोग रोज तो पढ़ते सुनते हैं, जानते होंगे। अहिल्या, अहिल्या जो पत्थर बन गई शाप से, हमारे इंडिया की विवाहिता स्त्री जिसके रोम रोम से पसीना और गंदगी निकलती है, उसमें आसक्त हो गया इंद्र। तो भला वहां की पब्लिक को क्या आनंद मिलेगा और क्या वो मायातीत होगा। लेकिन वेद स्वर्ग शब्द लिखता है और अर्थ लिखता है भाष्य में भगवान का लोक। आप लोग सुनते हैं पूतना को गोलोक मिला, हाँ हाँ अच्छा, लेकिन भागवत में क्या लिखा है? या तुधान्यपि सा स्वर्ग मवाप जननी गतिम। भगवान ने पूतना को मां वाली गति दी, स्वर्ग, और उसका अर्थ लिखा है गोलोक। <laughs> तो वेद में शब्द कुछ है, अर्थ कुछ है। इसलिए जब भगवान ने वेद प्रकट किया ब्रह्मा के सामने, तो ब्रह्मा नहीं समझ सका। ब्रह्मा जिसने नथिंग से संसार बनाया है, उससे बड़ा कौन ज्ञानी होगा? तेने ब्रह्म हृदय आदि कवये मुह्यन्ति यत् सूरया। भागवत पहले ही लिखा है भागवत में, भगवान ने कृपा करके ब्रह्मा के हृदय में बैठकर वेद का ज्ञान कराया। तो फिर ये आयरे घैरे नत्थु खैरे हम लोग वेद पढ़ेंगे तो क्या हाल होगा, जब ब्रह्मा नहीं समझ सका।
अरे तुम वेदों को छोड़ो, रामायण तो रोज पढ़ते हो, हाँ, लेकिन रामायण में लिखा क्या है? जे श्रद्धा संबल रहित नहीं संतन को साथ, तिन कह मानस अगम अति, जिनहि न प्रिय रघुनाथ। ये रामायण वो पढ़ेगा ये जो तीन शर्तें पूरी करे। क्या? श्रद्धा यानी पूर्ण विश्वास, योग की शक्ति से, जैसे हनुमान जी वो चले गए आकाश तक लंबे होके। अब जो योग का हाल नहीं जानता वो कहता है गप है जी, ऐसे कहीं होता है, इतना लंबा हो जाए आदमी। जय गिरी पैर दे हनुमंता, चलो सुगा पाताल तुरंता। जिस पर्वत पर हनुमान जी पैर पटके वो पहाड़ चला जाए पाताल में। अरे सब गप है जी, ऐसा कहीं होता है। हमारे संसार में सब तरह के लोग हैं, तर्क कुतर्क अतितर्क सब प्रकार के करने वाले। तो रामायण कहती है श्रद्धा वो पूर्ण विश्वास, और नंबर दो श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ संत का साथ हो। जहां कहीं डाउट पैदा हो पूछ लो उससे, अपनी खोपड़ी न लगाओ। और जिन्हें न प्रिय रघुनाथ, रघुनाथ जी उनको प्यारे लगे, कामी ही नारी पियारी जिमी, वो रामायण का अर्थ समझ सकता है। अन्यथा अन्यथा मनमाना अर्थ होगा। आज हमारे देश में रामायण के वक्ता कई हजार हैं, तो क्या बढ़िया बढ़िया अर्थ करते हैं चौपाइयों के, आप लोगों को हंसाते हैं और आप लोग कहते हैं पंडित जी बड़ा बड़ी अच्छी कथा कहते हैं। एक चौपाई का अर्थ हम आपको बतावें पंडितों वाला।
कोटि कोटि मुनि यत्न कराही, अंत राम कही आवत नाही। बाली कह रहा है राम से कि महाराज आप कहते हैं जिंदा कर दूं, अरे जिंदा करना की बात मैं चाहूंगा भला। करोड़ों प्रयत्न करते हैं योगी ज्ञानी कि अंत समय में भगवान का स्मरण हो जाए, उनका नाम आ जाए जबान पर, नहीं आता। और मेरे सामने राम बैठे हैं और मैं शरीर मांगूंगा उनसे, ये अर्थ है सीधा सीधा। लेकिन पंडित लोगों ने पब्लिक को क्या बेवकूफ बनाया, उन्होंने कहा इसका अर्थ सब नहीं जानते, मैं बताऊं। हाँ, क्या अर्थ होता है? एक कोई मुनि थे, किसी गृहस्थी के घर गए और घर में बरामदे में बैठ गए। तो गृहस्थ आए कहीं बाहर से, उन्होंने कहा को टिको, कोटि कोटि शब्द है ना, उन्होंने कहा को टिको, यहां कौन ठहरा है भाई बिना पूछे हमारे बरामदे में? तो उन्होंने कहा टी मुनि, मेरा नाम है टी मुनि, को टिको टी मुनि। अरे तुम कैसे आ गए हमारे घर के बरामदे में? अंत और कहीं जाओ। तो टी मुनि ने कहा राम का मैं जाने वाला नहीं हूं, मैं तो यहीं रहूंगा। तो गृहस्थी ने कहा डंडा लेके आता हूं मैं, आवत। तो टी मुनि ने कहा नहीं, हम चले जाएंगे। ये पंडित लोग रामायण का अर्थ करते हैं। एक चौपाई के बावन अर्थ किया अमुक पंडित जी ने। तो क्यों जी, जब बावन अर्थ किया तो सही कौन सा है, ये नहीं बताया पंडित जी ने। <laughs> तो ये शास्त्रों के, ये भगवान और महापुरुषों की वाणी है, इसको समझने के लिए उनके बराबर बुद्धि चाहिए। ये गंदी बुद्धि लेके हम लोग जो संसार में गोबर गणेश घूम रहे हैं, इस बुद्धि से शास्त्र वेद का ज्ञान नहीं हो सकता। इसलिए शास्त्र वेद सब कहते हैं गुरु के पास जाओ, और गुरु भी ऐसा हो जो ठीक ठीक श्रोत्रिय समझाने में समर्थ हो, हमारे डाउट निकाल दे, ऐसा श्रोत्रिय और ब्रह्मनिष्ठ भी हो, यानी भगवान को प्राप्त कर चुका हो। बहुत से भगवान को प्राप्त किए संत मिल भी जाए और श्रोत्रिय न हो तो वो यही कहेंगे भगवान से प्रेम करो, प्रेम करो। कैसा होता है भगवान? अरे बस भगवान से प्रेम करो, तमाम बात नहीं करते। तो भोला भाला भक्त जो होगा वो तो ये इतने बोलेगा बस, <laughs> न उसको शास्त्र का कोटेशन याद है, न वेद जानता है। और हम तो तब मानते हैं किसी बात को जब शास्त्र वेद का प्रमाण दे कोई। हाँ वेदों में लिखा है, हाँ तब तो ठीक कहते हैं आप। भागवत में लिखा है, अच्छा अच्छा, रामायण में लिखा है, हाँ ठीक है ठीक है। अब अपने घर से आप बोल रहे हैं, हम नहीं मानते इसको। तो श्रोत्रिय भी हो, ब्रह्मनिष्ठ भी हो, ऐसा गुरु अगर कभी मिल जाए तो क्या अनादिकाल से अब तक अनंत बार मानव देह पाकर भी हमको ऐसा गुरु नहीं मिला? मिले, अनंत बार मिले, लाख दो लाख बार नहीं। ये जितने संत महात्मा हुए हैं उस समय हम भी थे। ओ जगत गुरु के बाप हो कोई, शंकराचार्य, निम्बारकाचार्य, माध्वाचार्य, सबके जमाने में हम भी थे। लेकिन एक लेकिन लगा था, क्या? हमने उनको माना नहीं कि ये संत है, श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ।
गए, लेक्चर सुना, लेकिन माना नहीं, इसलिए मन बुद्धि नहीं दिया उनको। प्रणाम किया, रसगुल्ला खिला दिया, लेकिन उनकी बात को सेंट परसेंट मानकर प्रैक्टिकल अमल नहीं किया, अपनी बुद्धि लगाया। जैसे ध्यान दीजिए, भगवान कहते हैं तम भ्रंशयामि संपद्भ्यो यस्य चेच्छाम्यनुग्रहम। भागवत दसम स्कंद के सत्ताईसवें अध्याय का सोलहवां श्लोक। मैं जिस पर कृपा करता हूं उसका संसार छीन लेता हूं। सब लोग ध्यान दो, ये भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं। लेकिन भगवान श्री कृष्ण के भक्त कहलवाने वाले करोड़ों हैं हमारे देश में। कितने आदमी इस सिद्धांत को मानते हैं? अरे एक भी नहीं मिलेगा आपको। आपकी प्रॉपर्टी छिन जाए, आपका बाप मर जाए, आपका पति मर जाए और आप कहें भगवान की कृपा हो गई। आप तो उल्टा मानते हैं। अरे वहां गए गुरुजी के पास, हमारा पति हो गए। अरे हमारे बेटा नहीं था, वहां गए, बाबा जी ने एक तबीज हमारे बांध दी, बेटा हो गया। हमको नौकरी नहीं थी, हम तो इसको कृपा मानते हैं। हमारा संसार छीन ले तो भगवान को गाली देंगे, कृपा मानेंगे भला। तो हम आस्तिक कहाँ? हम आस्तिक ही नहीं है अभी। बड़ी बड़ी बातें तो छोड़ दो आगे वाली। हम वैष्णव हैं, शैव हैं, शाक्त हैं, लंबी लंबी तिलक लगाते हैं, ये सब कुछ नहीं काम देगा। भगवान की बात मानो ना, उनका क्या सिद्धांत है, उनके फॉलोअर तो तभी कहलाओगे।
नहीं मानते हैं। तो अनंत संत मिले, लेकिन हमने किसी को सेंट परसेंट संत नहीं माना, कुछ परसेंट माना। नहीं, ये होंगे तो संत। जगत गुरु रामानुजाचार्य शास्त्र वेद भी जानते हैं और इनका प्रेम भी है भगवान से, लेकिन ये, ये ऐसा क्यों करते हैं? ये <laughs> कुछ न कुछ मीन में निकाल करके हम अबाउट टर्न हो गए, अपराध करके। इसको नामापराध कहते हैं, सबसे बड़ा पाप। भगवान में त्रुटि निकाले, संत में त्रुटि निकाले, जो हमारे मुआफिक ना हो वो गलत। वाह, हम लोग अपनी मन के गुलाम हैं, मन के। हमने आज मन में सोचा गुरुजी को रसगुल्ला खिलाएंगे, हम ले गए, बड़ी मुश्किल में मिला दुकान पर, और गुरुजी के सामने बैठे, गुरुजी मैं रसगुल्ला नहीं खाऊंगा, <laughs> मैं लाया हूं बड़े, हाँ हाँ ठीक है, मैं डायबिटीज का मरीज हूं, मैं रसगुल्ला नहीं खाऊंगा। <laughs> आप तो सब भक्त की इच्छा पूरी करने वाले हैं। अरे पूरी करने वाले हैं, मरना है क्या मुझे? हमारी बात माने वो गुरु बढ़िया, हमारी बात नहीं माने हम नहीं जाते उसके पास। सबके सामने हमको डांट दिया, ए तुम लेट क्यों आए आज? वो कुछ गुरुजी काम आ गया था, कुछ बेटे को चोट लग गई थी। बेटे को चोट लग गई थी, हम पंद्रह मिनट बोल चुके, अब आए हो लेक्चर सुनने। बेशरम बेहया, ऐसे ही भगवत प्राप्ति करेगा। गुरुजी ने तो डांटा अपना मान के कि ऐसी गलती आगे ना करे, और उसने कहा है जी साहब के सामने हमारी इतनी इंसल्ट कर दी, मैं अब नहीं जाऊंगा वहां कभी। ये नहीं सोचा कि इतना हमको अपना माना कि डांटा, हमारे कल्याण की उनको इतनी चिंता है, हम हैं क्या अनंत जन्मों के पापात्मा, हमारी ओर तो देखना भी नहीं चाहिए उनको। जो श्यामा श्याम को देखने वाले हैं वो हमारी ओर देखें, हम ऐसे हैं, हमसे बोले।
कैसे बोले हमसे वो? ये सब अगर इंपॉर्टेंस हम समझते गुरु कृपा की, तो कब की भगवत प्राप्ति हो गई होती। लेकिन हम तो अपनी बुद्धि को अथॉरिटी मानते हैं। हमारी बुद्धि ने जो कहा वो ठीक है, थोड़ी सी बात उनकी भी ठीक है, सेंट परसेंट नहीं। तो अनंत संत श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ मिल चुके, लेकिन हम उनसे नहीं मिले, माने बुद्धि समर्पित नहीं की। जैसे हम स्कूल में बुद्धि समर्पित करे की करते हैं, डॉक्टर के सामने बुद्धि समर्पित करते हैं, वकील के सामने बुद्धि समर्पित करते हैं। डॉक्टर ने कहा एक बूंद दवा लेना, एक चम्मच पानी में डालना, तीन बार लेना। हम ऐसे करते हैं। अरे डॉक्टर साहब इतना बड़ा शरीर, एक बूंद दवा, मैं तो शीशी भर के पी लूंगा, जल्दी अच्छा हो जाऊं। अरे मर जाएगा, ऐसा न करना। हम नहीं करते कभी। टीचर ने कहा देखो नाइफ में पहले के लिखो, के लिखे, क्या नाइफ बोलना है उसको? नहीं नहीं बोलना नहीं है, लेकिन वो साइलेंट होता है। हमारे हिंदी में नहीं होता जी ऐसा। अरे तो तुम हिंदी पढ़ रहे हो कि इंग्लिश? हम मानते जाते हैं। अरे एक अक्षर समझ लो का, हमको पहली बार पढ़ाया टीचर ने, तो उसने हमको का लिख कर दिया। ऐसा होता है का, बोलो का, का, ऐसे लिखो। किसी लड़के ने पूछा इसका नाम का क्यों होता है और का की शक्ल ऐसी ही क्यों होती है? अरे ऐसा कोई पूछेगा तो उसको स्कूल से निकाल देगा टीचर। अरे तू पढ़ने आया है कि बहस करने आया है? ऐसा होता है बस। वो टीचर ही को नहीं मालूम वो बेचारा क्या समझाएगा कि इसको का क्यों कहते हैं। <laughs> हा? तो संसार में तो हम सब मानते जाते हैं, और वेद शास्त्र और गुरु जो कुछ कहता है उसमें से जो अपने मुआफिक होता है वो मान लेते हैं, और जो अपनी बुद्धि के खिलाफ होता है वो रिजेक्टेड।
इसलिए हम अनादिकाल से अब तक अपना लक्ष्य नहीं प्राप्त कर सके। तो श्रोत्रिय भी हो संत और ब्रह्मनिष्ठ भी हो, ऐसा संत हो, दो शर्त। तीसरी शर्त, मन बुद्धि अर्पित हो हमारी, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट शर्त। अपनी बुद्धि न लगावें। वाल्मीकि ने कहा मैं राम नहीं कह सकता। अच्छा बाबा, मरा तो कह सकता है, हाँ, अब मरा मरा कहता जा, और जब तक हम लौट के ना आवे तब तक। उसने नहीं पूछा कि आप कब लौट के आएंगे गुरुजी, एक साल में आ जाएंगे, दो साल में, ना। जैसा वकील ने कहा ऐसे ही बयान देना कोर्ट में, और इसके अलावा अपनी बुद्धि से कुछ बोलेगा तो मुकदमा खराब जाएगा। वो अपढ़ गंवार बिल्कुल वकील साहब के अनुसार बोलता है कोर्ट में। दूसरा बहुत बड़ा एडवोकेट सिर पे हाथ धर के चला गया, अरे ये तो बड़ा पक्का है, टस से नस नहीं हुआ। उसने शरणागति कर रखा था मन बुद्धि की, कि जितना कहा है वकील ने उतना ही बोलेंगे। तो शरणागति शब्द का अर्थ यही होता है, मन बुद्धि दंडवत कर दिया ऐसे लकड़ी की तरह शरीर को गुरुजी के चरण में, ये तो एक्टिंग है। ये शरीर की भक्ति वहां लिखी नहीं जाती। तुमने मन बुद्धि को चरणों में अर्पित किया क्या, और सेंट परसेंट किया क्या? अगर वो कर देते तो अनादिकाल से अब तक एक नहीं अनंत भगवत प्राप्ति हो जाती। क्योंकि भगवान तो कुछ चाहते ही नहीं, वो तो केवल मन चाहते हैं, प्यार चाहते हैं। क्या खिलाओ कोई कायदा नहीं, देवी देवताओं के लिए कायदे हैं, मनुष्य के लिए कायदा है। यहाँ का प्राइम मिनिस्टर जाए इंग्लैंड, अमेरिका, पाकिस्तान, तो इंक्वायरी होगी, क्या खाते हैं ये, कै बजे खाते हैं, बड़ी इंक्वायरी के साथ उसी के अनुसार खाना बनेगा। संसार में भी और देवताओं के यहां तो और कड़े नियम है। भगवान कहते हैं नहीं नहीं, हमारे बच्चे हैं, इनके लिए कोई कायदा कानून नहीं। पत्रम पुष्पम फलम तोयम। अर्जुन पत्ता दे दे नीम का, आप खा लेंगे महाराज? हाँ हाँ। और महाराज हमारा तो पैर खराब है, पत्ता तोड़ने कहाँ जाए? अच्छा पानी पिला दे। अच्छा तू कुछ मत कर, मन से खिला दे। मन तो है, हाँ मन तो है सबके, हो गधे के भी है। बिना मन के कोई पर्सनैलिटी नहीं हो सकती। मन से मुझे स्नान करा दे, करोड़ों गंगा जी का बड़ी खुशबू वाला जल, करोड़ों अरबों कोहनूर हीरा क्या बढ़िया सा उसकी माला पहना दे मन से, एक पैसा खर्च नहीं होगा। वही फल दूंगा जो खरबपति सचमुच हीरे की माला पहनाएगा। इतनी कृपा, इतनी रियायत अपने बच्चों के लिए। लेकिन बनावट 420 शो दिखावा एटिकेट ये सब दुनिया में करना, हमारे यहां नहीं करना। मोहि कपट छल छिद्र न भावा। देख जब तू पैदा हुआ था तो बिल्कुल भोला भाला था ना, हाँ, कोई चालाकी चतुराई 420 आती नहीं थी। नहीं, कुछ नहीं आता। मैं घर के बाहर खेल रहा था तो मम्मी आई, हाँ, तो मम्मी ने कहा देख पड़ोसिन आएगी, उससे कह देना मम्मी घर में नहीं है। फिर पड़ोसिन आई, फिर मैंने पड़ोसिन से कह दिया कि मम्मी ने कहा है कि पड़ोसिन आएगी तो उससे कह देना मम्मी घर में नहीं है।
पड़ोसन समझ गई <laughs> दाल में काला है, वो चली गई। लेकिन वो ड्राइंग रूम से सुन रही थी मम्मी, वो बाहर निकली और एक झापड़ लगाया। ये क्यों कहा कि मम्मी ने कहा है, आप ही ने तो कहा था। अरे नहीं, इसको छुपा लेते हैं, इतने ही कहते हैं। देखो गुरुजी को क्या पाठ पढ़ा रही है बच्चे को, अपने बच्चे को। अब वही बच्चा थोड़ा बहुत बड़ा हुआ तो माँ को पढ़ाने लगा, तो माँ कहती है झूठ बोलता है मुझसे। तो गुरुजी तुम्ही ने तो सिखाया है हमको कि ये छुपा ले, ये बोल। वहां से लेकर बुढ़ापे तक, मृत्यु तक हम लोगों ने सब चार सौ बीस इकट्ठा, बनावट, दिन भर बनावट, झूठ। कैसे हो? ऑल राइट, एक भी राइट नहीं है, सब रॉन्ग है, बोल रहा है ऑल राइट, सफेद झूठ। <laughs> I love you. ये अरे सब अपने आप से प्यार करते हैं, दूसरे से कोई नहीं कर सकता। यू यू बोलता है पागल, और सब बेवकूफ बनते जा रहे हैं। तो भगवान कहते हैं तुम जैसे पैदा हुए थे वैसे ही बन जाओ। भूख लगी रो दिया, पेट में दर्द हुआ रो दिया, मच्छर ने काटा रो दिया। अब मां अपना सोचे बिचारे क्यों रोया, ओ इलाज करे, हमसे मतलब नहीं। ऐसे ही भोले बालक बनकर मुझसे मेरा सामान मांगना, संसार नहीं मांगना, नहीं तो मुझको ही भूल जाओगे। संसार इतना भयानक है कि जहां अधिक मिला, वो भगवान भगवान कुछ नहीं होता जी, ऐसे बोलेगा। कुंती ने वर मांगा था भगवान से, महाराज संसार छीन लो ताकि लोग मेरे पीछे न पड़े।
अगर एक भी चीज किसी के पास अच्छे क्लास की होगी तो लोग पीछे पड़ेंगे, ये विश्व सुंदरी है। और कुछ विशेष बात है? नहीं, कुछ नहीं, खाली सुंदरी है। ये अपढ़ गंवार बहुत बड़ा पहलवान है, दुनिया में सबसे बड़ा, बस हाँ चलो देखें उसको। और जिसमें कई चीजें हो फिर तो प्राइम मिनिस्टर है, घेरो, इससे बड़े मतलब निकलेंगे। और जब वो छिन गई सीट, अब कोई बुलाने से नहीं जाता उसके पास, आदमी वही है। तो श्रोत्रिय हो, ब्रह्मनिष्ठ हो और मन बुद्धि की शरणागति सेंट परसेंट हो, अगर ऐसा कभी हो जाए तो फिर लक्ष्य की प्राप्ति अपने आप हो जाएगी। और बिना कुछ परिश्रम के, बिना कुछ कायदे कानून के भगवान भोलेपन से प्यार करते हैं, ये रट लो। वहां जरा भी चालाकी काम नहीं देगी कि त्वमेव माता च पिता त्वमेव। मंदिर में बोल रहे हैं तू ही मेरी माँ है, लेकिन मैं अपनी माँ से भी प्यार करता हूं। तो ही क्यों लगा रहा फिर? त्वमेव, अरे फिर तो भी लगाओ, तुम भी मेरी माँ हो ठाकुर जी, अब एक माँ घर में भी है, तुम भी मेरे बाप हो, एक डैडी घर में भी है, ऐसा बोलो। भगवान को भी नहीं छोड़ते हम लोग, वहां भी झूठ बोलते हैं। हाँ, अर्थ न धर्म न काम रुचि, मंदिर में बोल रहे हैं, हमको न पैसा चाहिए, न संसार चाहिए, न मोक्ष चाहिए, आपके चरणों में प्यार चाहिए। मुंह से ये बोल रहा और घर जाकर कहता है पैसा तो चाहिए, इसके बिना कैसे काम चलेगा। तो ये सब तिकड़म भगवान के यहां नहीं चलेगा, वो अंदर बैठकर नोट करता है। संसार में चल जाएगा, चलता है। बड़े बड़े फितरत वाले लोग हैं, बैंक से गायब कर देते हैं सामान, पकड़ने वाले के घर में डकैती पड़ जाती है, लेकिन भगवान के यहां दाल नहीं गलेगी, उल्टा दंड मिलेगा। Thank you.